गृट मॉरिंस टूजिंट Lup ini चुनल सब्सक्राट civ 6 अडियाग्र इसमें हमें पक्षों इसे पहले इसमें व्य कॉस्टन cel घंज ता देख अट 2019 से 5 उसमें तो हम एक कोरट कर लिया है सिसाये कमडिन पर देखो पिक्चर को देखकर करके आपको आंसर लिखने है वनबर का कुशन है राइट नीम और देखने है तो कौडिलेटर का नीम क्या है तो नीम आप देखो यहां से आपको पिक्चर में दिख रहा है A, B, C, D हैना तो हम लिखेंगे कौडिलेटर A, B, C, D नेक्स्ट कोडिलेटर है राइट नीम और देखो आपको इस पिक्चर में दिखा दूँ यह जो है बच्चर यह साइट होती है इसके ओपर जो है वो भी इस तरह से साइट के रही जाएगगे तो हम लिखेंगे कैसे देखो सबसे फर्स्ट हम लिख सकते हैं A, B A, B साइट हो गई इसके बाद हम लिख सकते हैं B, C साइट B, C साइट के बाद हम लिख सकते हैं C, D साइट और फिर D, A इस तरह से आपको साइट लिखने हैं portion बगत ही है in the coordinator A, B, C, D right to pairs of adjacent angles with angle B as one of those angles अब adjacent होता है जो क्या होता है? जो जो B आपको लेटर से या है उसके साथ touch होना चाहिए हो line तो जैसे आपको B दिया हुआ है तो यहाँ पर जैसे आपको देखो यहाँ पर B है यह B है, है ना? तो B के side में क्या हैगा? B से touch होकर line कौन से चाह रही है? तो A है ना? तो यह हुआ उसका pair तो समझो कि आपको B दिया हुआ है तो B के साथ कौन है? एक तो A हो गया और एक C हो गया क्योंकि वो भी यहाँ देखो B से straight ओके इस तरह से line बन रही यह और यह है तो आप pair में बोल सकते हो कि angle B and angle A angle B and angle C ओके B दोनों में आएगा है ना? B and A and B and C Next question है 4 number which angle is opposite to angle B? B के opposite में कौन सा angle है? तो यहाँ पिछले में दिखते हैं तो B के opposite में direct उसके उपर की सेट जाओ तो आपको कौन सा angle दिख रहा है? D है ना? तो यहाँ पर देखो B के exact सामने है आपको यह दिखाई देगा तो यह B है B के यहाँ पर opposite में T है इसके बार है question number 5 Name the side at C and to side A, B अब A, B जो में आपको बताया था B से touch करके जो line जारी है उसको आपको देखना है अब यहाँ पर A and B लिखा है तो उसकी side आपको बतानी है तो हम फिर से picture में चाते हैं यहाँ देखो यह देखो, यह A से यह line टाच होके जारी है तो A, D हो गई B से तो B, C हो गई तो इसको लेंगे at the same side next है आपका which side is opposite to D, C D, C के opposite कौन सी side है तो D, C अब देखते हैं पिच्छ में D, C कहा लिखा हुआ है तो D, C लिखा है यहाँ से यहाँ तर यह side है तो इसके opposite side हुई इसके exact सामने और इक side है तो हुई A, B अब है question number 7 How many diagonals does the body letter have named them कितने diagonals दिख रहे हैं इसमें आपको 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 डाइगोनस के लिए आपको देखो बैच्छों यह दिखना है जो यह लाइन दिख रहे हैं यह यह बीचकी लाइन इसका हम डाइगोनस होलता है तो हम कह सकते हैं A, C and B, C क्यों होगे उसके डाइगोनस होते हैं कौन कौन से होते हैं A, C and B, D अब है question number 8 Can we call the coordinator as a polygon of four sides Q Give reason Can we call the coordinator as a polygon of four sides Give reason, reason बताओ कि कह सकते हैं उसको Yes, कह सकते हैं क्यों कह सकते हैं? Because it is a simple closed figure made up of four line segment इसलिए हम इसको polygon भी कह सकते हैं अब activity में आजओ Draw a triangle and name its vertex Write the names of the side and angles of the triangle अब हमको एक draw करना है triangle का उसको name दे देना है है ना? उसकी vertex बतानी है फिर उसका name बताना है और side और angle बतानी हैं तो चलो हमें हमें हाँ बताते हैं सबसे बहुत हमने triangle draw कर लिया उसका name दे दिया हमने A, B, C इसकी vertex कौन सी है? मैं आपको बताया था उच्चो कि vertex इसको कहते हैं यह जो होता है ना? कॉर्णर का side उसको vertex कह जाता है यह vertex हो गई आप side कौन सी होती है? आपने इतना सरसी क्लिया आपको पता हो गया होगा कि side हम इसको कहते हैं यह होगी side side complete हो गई आप angle इसको कहा जाता है तो जो vertex होता है ना? उसको angle इसको यहाँ पर A, B, C इसमें क्या होता है बच्चो? आपको angle का symbol लगाना होता है vertex में symbol लगाना नहीं होता है क्योंकि इतना सही changes है अब आजाओ question number 2 में draw a coordinator and name its vertex write the name of its side and angles draw the diagnose of the coordinator अब आपको क्या बनाना है? coordinator का picture बनाना है आपको draw करना है अपने question इससे पहले 50 number में सिखा है ना हम यहां से अच्छा से coordinator का draw कर लिया हमने अब इसका हमने name दे दिया तो इसको name हमने क्या दिया? A, B, C, D अब इसके vertex क्या होंगी? कैसे आपको अच्छे से पढ़ता चल गया होगा कि इसका vertex होगा? A, B, C and D G, this is sides Okay? अब angle किसको कहएंगी? तो angle वीटा यह होता है यह angle होते है यह angle होगे अब गर diagonal को रहे हैं तो कितने diagonals होते है? 2 तो यह जो cut हो ए ना इससे यह touch cut हो रहा है इससे यह touch हो ना Okay? यहां देखो B के साथ क्या है? D और A के साथ है C, तो यह हुआ इसका Diagonal, इसमें कुछा नहीं गया है, मैं आपको ऐसे बता रहे हैं, को को नौलेज होना चाहिए लिसके, चलो उसके बाद है, Question 3, Draw a Circle of Radius 3.5cm, अब देखो बिच्छों, यहां पर आपको जैसे जैसे Line दी हुई है ना, उस तरह से आपको Draw करत जाना है, Draw a Circle of Radius 3.5cm, तो 3.5 आपको Rounder में Pencil से Fit कर लेना है, Scale से Major लेना है, उसका एक Circle बना देना है, Let M be the Center of the Circle, अब Circle में M का Point लेना है, आपको Dot कर देना है, Take a Point, T on the Circle, अब T जो है Circle के अंदर आपको एक Point लेना है, Okay, T होना चाहिए, उसको T लिखा होना चाहिए, On the Circle लिखा है, यानि क्या होगा Circle के ऊपर एक Point लेगा, Draw a Diameter and any other code through T, अब दिखो यहाँ पर क्या पूला है, Draw a Diameter, अब Diameter draw करना है और Code draw करना है, तो उसमें T आपको लिखना है, Measure the length of the Diameter and the length of code, compare the two length, अब दोनों लाइन्द को आपको compare भी करना है, Okay, अब देखो यहाँ पर एक Draw हमें Ready करके रखा हुआ है, 3.5 का Measure ले लिया और हमने इसको draw के, अब यह जो line होती है, बच्चों, उसको Radius कहा जाता है, Okay, अब यह जो complete line होती है, जैसे इसको, इसको हम बोलेंगे, देखो यहाँ पर, यह जो line है, बच्चों, इसको हम Radius कहेंगे, यह जो line हम इसको diameter कहेंगे, इससे हमें code कहेंगे, अब T लेने को कहा था, यह जो आपको बोला था ना, Let M be the center of the circle, center यह बिच्चों बिच्च, आपको M लेना है, तो हमने यहाँ M ले लिया, Okay, take a point P on the circle, अब on the circle यह नहीं हुआ है, तो हमने circle में T ले लिया, Okay, अब इसमें साबको diameter बना देना है, Okay, अब क्या बुला है, दोनों का measure आपको compare करना है, तो जो code का, जो हम अगर scale के measure लेते हैं, तो वो भी 3.5 बन गया है, यह कोई composite नहीं है, कि 3.5 ही बने, कम जादा भी बन सकता है, Okay, अब क्या करना था, दोनों को minus करना था, diameter में से code को minus करना था, तो 7 में से minus कर दिया, कि length of the diameter 7 cm है, length of the code 3.5 cm है, compare करने पर क्या होता है, 7 में से 3.5 कट करेंगे, तो 3.5 ही आएगा, पर यह answer change भी हो सकता है, क्योंकि code का, जो measure होगा, वो अलग भी आज़का है, Okay, इसके आपको confused नहीं होना है, Okay, यहाँ पर आपका यह chapter finish होता है, Okay, मुझे आशा है कि आपको यह chapter बहुत अच्छे से समयत में आ चुका होगा, Okay, Bye children